गोपी काएं वे जिन्होंने अपने आपको समर्पित कर दिया है भगवान के लिए जिसकी इंद्रिया अपने कंट्रोल पर हो गई है जिसने अपने कर्मेंद्रियों को वस्पे कर लिया है पी लिया है वही प्रची गोपी काएं है और गोपिकाने ग्यान इसनान करते हैं और ग्यान इसनान करते करते हैं अपने कपड़ों के सुदबुद भूल जाते हैं कौन से कपड़े की तो गीता जी में कहा वासान से जिर्दानी यथा विहाए नवानी धिनाती नरोपराणी तथा सरीराने विहाय जिर्णाती आगी शयाती नवानी देवी वस्तर को क्या कहा? कपड़ा और सरीर को भी क्या कहा? कपड़ा तो कौन सा कपड़ा चुराया भगवार ने? ज्यारिस नांकर रही गोपी काएं उनके देह रूपी वस्तर की सुदवद को भूल चुकी थी और भगवार ने उस वस्तर को चुर चुर लिया था कौन सा कपड़ा? देह रूपी कपड़ा इस थूल कपड़े की बात नहीं है और एक बड़ी बात क्या है? ये कपड़ा ही तो है जो तुम्हारे और हमारे मिलन में बादा है भगवान कहते हैं ये देह का भान ही तो है जो तुम्हें आत्मा बंदे नहीं देता और जब तक तुम आत्मा नहीं समझोगी तब तक तुम मुझसे मिलन कैसे मना पाओगी? नहीं मना पाओगी तो ये खपड़ा है शरीर रुपी बगवान कहते हैं यदि तुम मुझसे सचा प्रेप करती हो ना तो देह का भान भूल कर निर्वस्त्र अर्थात आत्मा रूप में इस्तित होकर मेरे करीब आगा तो मैं तुम्हें अपना लोगा जैसे हैं वैसे पन्तियों के पास जाना होगा बगवान कैसे हैं कपड़े के साथ हैं के कपड़े के बिना हैं बिन्दू सोरूप है तो हमें भी क्या बना कपड़ेगा उनसे मिलंद बनाने के लिए बिन्दू बनना का तो दे है के कपड़े के सुद्बुत भूलानी होगी बात समझा रही है ना इस तूल कपड़ा नहीं ना अब ऐसा तो कभी नहीं बोलोगे ना कि रुष्ण जी ने कपड़े चुराया बोलोगे कोई बोले तो क्या संजाओगे अपनी संस्क्रती को अपने धना को गिरने दी देना यदि आपको पता है तो बोल देना आपको उतना पता नहीं है यह बात है देह रूपी कपड़े की और भगवान ने कौन से कपड़े चुराये देह रूपी वस्त्र चुराया शरील में दूरील बुपीब स्टोरेiley आि भाकुला इसाद दू मनली कुबाना, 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 कुबाना कुबाना